आज का वीडियो हमारा Gynecomastia रोग के ऊपर है। तो इसके कारण क्या होंगे, लक्षण क्या है और किस तरीके के पुरुषों को यह रोग हो जाया करता है। तो Gynecomastia रोग यानी मेल में फीमेल जैसे ब्रेस्ट का उभार होना, इसको हम Gynecomastia रोग कहते हैं। यानी पुरुषों में फीमेल जैसे स्तनों का बड़ा होना यानी निकलना, यानी उसका साइज में वृद्धि होना Gynecomastia रोग कहते हैं। कई मामलों में यानी कुछ मामलों में जो मेल के स्तनों में गांठ जैसा महसूस होना और उसमें पेन का महसूस होना और जो निप्पल्स, मेल निप्पल्स हैं उनमें अति संवेदनशीलता महसूस होना, आसपास गठान के साथ सूजन और दर्द का भी महसूस होना, कई बार सॉरी मेल जो निप्पल है उनमें से चिपचिपा जो पदार्थ है वो निकलना इस रोग के लक्षण हो सकते हैं। यानी आप एक बार जो डॉक्टर हैं उसको आप चेक करवा लें, कहीं आपको यह रोग तो नहीं है। और संक्रमण के चलते, तो यह संक्रमण आपको दवाइयों के चलते या फिर आपका कोई फ्रेंड है और उसने मजाक मजाक में आपका जो चेस्ट है और निप्पल के पास वाला जो एरिया है उसको यानी ताकत से अगर दबा दिया है तो जिसकी वजह से संक्रमण हो गया है, तो चेस्ट के पास जो नसें हैं उसमें गठान धीरे-धीरे बनने लगती है। यानी जो नसें हैं निप्पल के पास वो यानी किसी भी तरीके का संक्रमण उसमें हो जाता है और इसके चलते भी आपको Gynecomastia रोग होने के चांसेस रहते हैं। या फिर इस तरीके की दवाएं अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे क्या कहते हैं एंटीबायोटिक दवाएं और एनाबॉलिक स्टेरॉइड वाली जो दवाएं हैं, इस तरीके की दवाएं चल रही हैं, एड्स की दवाएं हैं, या फिर आपको हाइपोगोनाडिज्म की समस्या है और हार्ट से जुड़ी अगर आपकी दवा चल रही है, तो कुछ मामलों में यह रोग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और एंटीबायोटिक दवाओं के चलते ज़्यादा एंटीबायोटिक दवा अगर आप ले रहे हैं तो उस कंडीशन में भी Gynecomastia रोग होने के चांस रहते हैं। वैसे ज़्यादातर मामलों में अगर आपके किसी ने मसल दिया है उस हिस्से को, चाहे मजाक में हो चाहे कोई भी लड़ाई झगड़े के चलते हो, तो उस जगह पर गठान, दर्द और सूजन है और मेल निप्पल्स में से अगर तरल पदार्थ, चिपचिपा पदार्थ, पानी जैसा वाइट फ्लूइड जो निकल रहा है, तो आप डॉक्टर को चेक करा सकते हैं और अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। या फिर हार्मोन, कुछ दवाएं ऐसी आती हैं जिनकी वजह से हार्मोन में असंतुलन हो जाता है, इस कंडीशन में भी यह रोग होने के चांसेस रहते हैं।
अगर आपकी जैसे एस्ट्रोजन की जो दवाएँ हैं वो आप किसी भी वेस में ले रहे हैं या फिर बॉडी में किसी भी कारण के चलते एस्ट्रोजन की जो मात्रा है, एस्ट्रोजन एक हार्मोन होता है, इसकी मात्रा अगर बढ़ गई है तो उस कंडीशन में भी यह रोग होने के चांसेस रहते हैं। या फिर आपका feedback कंट्रोल मैकेनिज्म यानी बॉडी का feedback feedback control mechanism में गड़बड़ी हो गई है तो उस कंडीशन में भी Gynecomastia रोग होने के चांसेस रहते हैं। या फिर आपने इलेवेंथ या ट्वेल्थ में अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट होंगे साइंस के, तो आपने jumping जीन्स के बारे में पढ़ा होगा। अगर आपके पूर्वज को इस तरीके के रोग हैं, यानी वो ज़्यादातर मोटे हैं, तो आपकी ये जीन्स क्या है बॉडी में दबे रहते हैं, फिर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ये सक्रिय हो जाते हैं, जिसके चलते अगर आपके पूर्वजों को यह रोग हुआ है तो आपको भी ये रोग कुछ मामलों में आपको हो सकता है। या फिर जीन हेर फेर के चलते कई बार हम जानबूझकर या अनजाने में हमारे जीन्स में जो है बदलाव या फिर हेर फेर हो जाता है, जिसमें मेल में फीमेल जैसे लक्षण और फीमेल में मेल जैसे लक्षण दिखाई देने लगते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर आपने कई महिलाओं को देखा होगा, उनकी मूछें और दाढ़ियां निकल आती हैं, और कई आपने पुरुषों को देखा होगा जिनके ब्रेस्ट निकल आते हैं, उनकी दाढ़ी और मूछ नहीं यानी उगते हैं, और जैसे अठारह, पंद्रह या अठारह बीस साल तक भी उनके मूछें और दाढ़ियां नहीं होती और चेस्ट पर भी बाल नहीं होते। तो ये जीन में हेरफेर या फिर जो जो हार्मोन है उनमें गड़बड़ी के चलते ये यानी इस तरीके के लक्षण देखने को मिलते हैं। जैसे आप ट्रांसजेंडर के बारे में जानते होंगे या फिर लेस्बियन के बारे में आप जानते होंगे, तो आप समझ गए होंगे। इसके ट्रीटमेंट की हम बात कर लें, अगर किसी मेल को इस तरीके के लक्षण आपको देखने को मिल रहे हैं या फिर किसी को रोग है, तो अगर सूजन, गठान और वाइट फ्लूइड जैसा तरल निप्पल्स में से निकल रहा है तो हम उसकी दवा ले सकते हैं। या फिर दवाओं के बाद भी अगर इसका ट्रीटमेंट यानी सॉरी ये ठीक नहीं हो रहा है तो आपको सर्जरी करान, करानी पड़ सकती है, क्योंकि हार्मोन का जो संतुलन है वो एकदम कंट्रोल नहीं होता। इसके लिए आपको बॉडी की जो वेट है वो कंट्रोल करना होगा और जो दवाएं आपकी चल रही हैं, किस तरीके की आप दवा का इस्तेमाल कर रहे हैं, उन, उन उसमें स्टेरॉइड की मात्रा या फिर एस्ट्रोजन की मात्रा तो नहीं बढ़ रही है उन दवाओं के चलते, तो इस तरीके की बातें आपको ध्यान रखनी होंगी। अगर सूजन, गठान और उसमें से वाइट फ्लूइड यानी पदार्थ निकल रहा है तो हम दवाओं के जरिए उसको सुखा सकते हैं, सूजन को सुखा सकते हैं। अगर आपके मेल चेस्ट यानी जो ब्रेस्ट जैसा दिखाई दे रहा है उसमें अगर चर्बी की मात्रा अधिक है तो आप व्यायाम और एक्सरसाइज कर सकते हैं। इसके बावजूद भी नहीं हो रहा है तो सर्जरी आपको 100% करानी होगी। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।